कि आपको भी Camera open करने के टाइम ये एरर देखने को मिल रहा है, error camera is not ready please try again later okay करके एरर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूंगा इस टाइम मैक्सिमम एंड्रॉइड यूजर्स के साथ कॉमन प्रॉब्लम आ रही है, उनके मोबाइल फोन में Camera open nahi ho raha है। जब भी आप अपने मोबाइल फोन में Camera open करने जा रहे हैं तो उनको बार बार यही एरर देखने को मिल रहा है, error camera is not ready please try again later okay करके एरर देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में आप अपने मोबाइल फोन में Camera को ओपन नहीं कर पा रहे। तो दोस्तों चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का डिवाइस क्यों ना हो, Samsung, Realme, Oppo, Vivo, Tecno, Infinix, Motorola या वन प्लस का फोन क्यों ना हो, तो अगर आपके मोबाइल फोन में भी Camera open करने के टाइम ये एरर देखने को मिल रहा है तो आज की इस वीडियो में आपको तीन ऐसी सेटिंग बताने वाला हूँ, जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने पर मैं गारंटी के साथ कहता हूँ hundred and one percent live proof के साथ आज की इस वीडियो में आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके बताने वाला हूँ। तो तीनों सेटिंग आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आइए फिर इस वीडियो में जानते हैं। तो ये आगे हम मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर। तो मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद यहाँ पर मैं आपको बता दूंगा आपके पास कोई सा एक कंपनी का फोन क्यों ना हो तो सेटिंग यहाँ पर बिल्कुल कॉमन रहने वाली है। तो सबसे पहली सेटिंग करनी है आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन में सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको सेटिंग के टॉप कॉर्नर पर सर्च बार में डायरेक्ट सर्च करना होगा, आर ई एस ई टी, आपको रीसेट लिख के सर्च कर देना होगा। तो जैसे ही आप रीसेट लिख के सर्च कर देंगे तो ध्यान रहे यहाँ पर आपने अपने मोबाइल फोन को रीसेट नहीं मारना है। तो जैसे ही आप रीसेट लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने पांच छह ऑप्शन आएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, तीसरा ऑप्शन आ रहा होगा रीसेट ऑल सेटिंग। तो यहाँ पर मुझे रीसेट ऑल सेटिंग आ रहा है, हो सकता है आपके मोबाइल फोन में रीसेट सेटिंग आ रहा होगा। तो reset setting, reset all setting एक ही चीज है। तो आपको रीसेट ऑल सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे क्लिक करेंगे अगेन आपके सामने तीन ऑप्शन निकल के आएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा ऑप्शन होगा रीसेट ऑल सेटिंग। तो आपको रीसेट ऑल सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे आप जो भी आपने अपने मोबाइल फोन में सिक्योरिटी पैटर्न रखा होगा सिक्योरिटी पैटर्न को लगा देना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन में सिक्योरिटी पैटर्न को लगा देंगे तो अगेन आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको बॉटम में रीसेट ऑल सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप रीसेट ऑल सेटिंग के आइकन पर क्लिक करेंगे अगेन आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको बॉटम में रीसेट ऑल सेटिंग के आइकन, तो यहाँ पर हमारी सेटिंग रीसेट हो रही है, थोड़ा वेट करना है। आपको बता रहा है system setting have been reset. तो जैसे ही आपकी सिस्टम सेटिंग रीसेट हो जाएगी तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने मोबाइल फोन में दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, तो ध्यान से देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है, आपको अपने मोबाइल फोन को वापस से सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो अगेन आपका सेटिंग का भी कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है, आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, वाईफाई का, मोबाइल नेटवर्क का, ब्लूटूथ का, कनेक्शन एंड शेयरिंग का, वॉलपेपर को। तो आपको नीचे आना। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको ऐप्स का आइकन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर मुझे ऐप्स का आइकन देखने को मिल रहा है। तो हो सकता है आपके फोन में नीचे चल के कहीं पर आ रहा होगा मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन देखने को मिल रहा होगा। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकालेंगे तो आपके मोबाइल फोन की इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है, आपको अपने मोबाइल फोन में सेटिंग नाम के ऑप्शन को ढूंढ के निकालना है। चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का डिवाइस क्यों ना हो तो सेटिंग नाम का ऑप्शन कंपलसरी होता है। तो कहाँ गया सेटिंग, जैसे कि आप स्क्रॉल करूंगा तो आ गया सिक्योर पेमेंट करनी सेटिंग। तो आपको सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे क्लिक करेंगे अगेन आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ का ओपन का, फोर स्टॉप का, डिसेबल का, manage notification, permission, data use, storage.
तो आपको स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको बॉटम में क्लियर कैची के आइकन पर क्लिक करने के बाद एक स्टेप बैक आना है। बैक आने के बाद आपको टॉप करने पर सेंटर में फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करने के बाद नीचे रेड कलर में फोर स्टॉप करना है। तो आप बैक मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो ये आ गई सेटिंग नंबर सेकंड। अब आपको अपने मोबाइल फोन में लास्ट एंड फाइनल सेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है। आपको अपने मोबाइल फोन में डुप्लीकेट camera को डिलीट कर देना है, अनइंस्टॉल कर देना है। आपको अपने मोबाइल फोन में एक ही camera रखना है, वो आपके मोबाइल फोन का ओरिजिनल camera रहेगा। जैसे कि मान के चले कि मेरे पास यहाँ पर इस वक्त वन प्लस का फोन है, तो मुझे यहाँ पर एक ही camera रखना है, वो वन प्लस का रखना है। अगर आपके पास Samsung का फोन है तो आपको सिर्फ Samsung का ही camera रखना है, बाकी डुप्लीकेट camera को डिलीट कर देना है, अनइंस्टॉल कर देना है। दोस्तों क्या होता है ना कि कभी कभी हम अपने प्ले स्टोर से third party camera application install करते हैं, कभी कोई ब्यूटी प्लस आ गया, एच डी camera है, क्योंकि प्ले स्टोर के camera में हमें छोटे मोटे अच्छे फिल्टर दिए रहते हैं, तो उन चक्कर में हम अपने प्ले स्टोर से third party camera application install करते हैं, तो उन थर्ड पार्टी camera एप्लीकेशन को थ्रू कभी कभी हमारे मोबाइल फोन में वायरस आ जाती है, तो जिसके चलते आपको camera में ये सब प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। तो जैसे ही आप डुप्लीकेट camera को डिलीट करेंगे, अनइंस्टॉल करेंगे, जो भी आपके मोबाइल फोन का ओरिजिनल camera को, उस ओरिजिनल camera को लॉन्ग प्रेस करना है, तो जैसे ही लॉन्ग प्रेस करेंगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड पर टॉप करना पर आई बटन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप आई बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर होगा ओपन का, फोर स्टॉप का, डिसेबल का, manage notification, permission, data usage, storage usage. तो आपको स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, क्लियर कैची का, क्लियर डेटा का। तो आपको हरगिज पहले क्लियर डेटा नहीं करना है, आपको पहले क्लियर कैची करना है। तो जैसे ही क्लियर कैची करेंगे नेक्स्ट स्टेप में आपको क्लियर डेटा करना है। तो जैसे ही आप क्लियर डेटा करेंगे नीचे आपको डिलीट के आइकन पर क्लिक करना है। आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना, यहाँ से आपके फोटो कोई भी डिलीट नहीं होने वाला है, आपके सामने लाइव प्रूफ के साथ करके बताए। तो जैसे डिलीट करेंगे फिर आपको एक स्टेप बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको टॉप करने पर सेंटर में फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करने को नीचे रेड कलर में फोर स्टॉप कर देना है। इतनी सेटिंग करने के बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। तो जैसे ही बैक आ जाएंगे अब हम चेक करने वाले कि हमारे मोबाइल फोन में camera की Problem Solve हुई या नहीं हुई। उसको चेक करने के लिए जैसे हम अपने मोबाइल फोन के camera को ओपन करने जाएंगे तो आपको थोड़ा वेट करना है। ये देखिए आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आके निकल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर मुझे किसकी परमिशन मांग रहा है, लोकेशन की परमिशन मांग रहा है, मैं कर दूंगा वाइल यूजिंग that. तो यहाँ पर मुझे एक ही परमिशन मांगी, मेरा camera open हो गया, मैंने हाथ की पिक लेकर दिखाई। तो दोस्तों यहाँ पर हो मुझे एक ही परमिशन मांगी, हो सकता है आपको तीन चार परमिशन मांगे, तो आपको वाइल यूजिंग that permission को दे देना है, अलो अलो करते जाना है। तो जैसे ही परमिशन को अलो कर देंगे तो वन हंड्रेड वन परसेंट आपके सामने आपका camera open होकर आ जाएगा। तो दोस्तों कुछ इन तीन टेक्निक की मदद से आप जो अपने मोबाइल फोन में camera की इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.